नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक ऐसी Compost की बात, बारे में बात करेंगे जो कि बिल्कुल फ्री है। उसको बनाने में आपको एक पैसे का भी खर्च नहीं करना है, बिना किसी खर्चे के, और घर के वेस्ट से वो Compost बनाई जा सकती है। और किसी भी पौधे में, चाहे वो फल का पौधा हो, फूल का पौधा हो, सब्जियों का हो, किसी भी पौधे में आप उस Compost को दे सकते हैं और काफ़ी अच्छे से उससे आपको पौधे की लाभ मिलेगा और काफ़ी अच्छी हार्वेस्टिंग आपको देखने को मिलेगी अपने पौधे में। तो दोस्तों, Compost क्या है ये देखने से पहले आप अगर चैनल पर नए हैं और पहली बार चैनल पर आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको आसानी से मिलती रहे। ये देख सकते हैं आप, ये नींबू का पौधा है और काफ़ी अच्छी इसमें फ्रूटिंग भी है और काफ़ी ढेर सारी फ्लावरिंग और काफ़ी छोटे छोटे फ्रूट्स दोबारा से बनने स्टार्ट हो गए हैं। इसका पहले से भी वीडियो मैंने आप लोगों के साथ साझा किया हुआ है, कैसे इसकी केयर करनी है, कैसे इतने ढेर सारे और इतनी अच्छी साइज़ में नींबू आपको प्राप्त हो सकते हैं। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है उस वीडियो को तो जाके चैनल पर देख सकते हैं। तो आइए दोस्तों, Compost के बारे में बात कर लेते हैं। पहले मैं आपको अपना बनाया हुआ Compost दिखा दूं जो पहले से मैंने बना के रखा हुआ है। तो ये आप देख सकते हैं और इसको बनाने का तरीका मैं आपको बताता हूँ, उसके बाद फिर बताऊँगा इसको यूज कैसे करना। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये हमने एक बाल्टी में पानी ले लिया है और ये जो आप देख रहे हैं ये है हमारे किचन से निकला हुआ वेस्ट, चाहे वो फल का छिलका हो, फूल का छिलका हो या सब्जियों के छिलके हो, कोई भी चीज़ हो वो आपको ले लेनी है। ये सर्दियाँ आ गई हैं दोस्तों, काफ़ी अच्छा मटर इस समय सभी के घरों में यूज हो रहा है, तो मटर के छिलके काफ़ी अच्छी मात्रा में निकलते हैं, तो उन्हें आपको वेस्ट नहीं करना है, फेंकना नहीं है। और हम इससे Compost बिन अगर बना, Compost बिन में भी डाल के इससे Compost बनाते हैं तो उससे पहले का जो प्रोसीजर है इसको आप ज़रूर कर लें ताकि आपके पौधों को इसका जो लाभ मिल सके। और साथ में आपको बता दूं दोस्तों, अगर गार्डन में आपके जो वेस्ट निकल रहा है, सूखी पत्तियां या फिर जो घास फूस निकलते हैं, तो आप उनको भी इसमें यूज कर सकते हैं। तो आपको सिंपल देखिए, जो भी छिलके या जो भी चीज़ें आपको मिल रही हैं किचन से, उसको इस जो पानी भर के हमने रख रखा है बाल्टी, इसमें डाल दीजिए। इसमें अगर आप प्याज और लहसुन के छिलके भी डाल दें तो वो और अच्छा Compost बन जाता है, क्योंकि प्याज में काफ़ी अच्छी मात्रा में न्यूट्रिएंट्स छिलके में अवेलेबल होती हैं। तो इस प्रकार से देखिए, जो भी फल फूल के छिलके हैं आपको सब इसमें डाल देना है, चाहे वो किसी भी फल के हों या किसी भी सब्जी का छिलका हो, सब कुछ आपको इसमें इस प्रकार से डाल देना है। अब देख-, देखिए दोस्तों, इससे क्या होता है ना कि जो छिलके होते हैं, आलू के छिलके हैं, उसमें आपको पोटेशियम फास्फोरस काफ़ी अच्छी मात्रा में मिल जाएगी। प्याज के छिलके में आपको आयरन मिल जाएगा और पोटेशियम मिल जाएगा। इसी प्रकार जितने भी छिलके हैं जो वेस्ट हमें किचन से निकलते हैं, उसमें जो ज़रूरी 16 से 18 माइक्रो न्यूट्रिएंट्स पौधों के लिए ज़रूरी होते हैं वो लगभग सभी इसमें मिलते हैं। कैल्शियम, मैग-, कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन, सारी चीज़ें, ट्रेस एलिमेंट्स आपको इसमें मिल जाएंगे। और जब इसको आप पानी में डाल के छोड़ देंगे तो जो भी इसमें होता है ना, जो इसके न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो पानी में धीरे-धीरे डिजॉल्व हो जाते हैं, फिर वो लिक्विड Compost काफ़ी कारगर होता है। अब इसको भिगा के कब तक छोड़ना है, तो 2 से 3 दिन के लिए आपको भिगा के इस तरह से पानी में इसको छोड़ देना है। और इसको दोस्तों इसमें किसी चीज़ की मदद से ये देखिए इस प्रकार से दबा देना, पानी में अच्छे से डिप कर लेना है ताकि ऊपर ऊपर ना रह जाए और इसको किसी चीज़ से ढक के आपको छाएदार स्थान पे छोड़ देना है दो से तीन दिन के लिए। दो से तीन दिन के बाद आपको मैं दिखाता हूँ कि आगे क्या करना है। तो ये देखिए दोस्तों, ये जो मैंने पहले से बना के रखा है, ये दो से तीन दिन इसको भिगा के छोड़े हुए हो गया है मुझे। और आप देख सकते हैं इसका जो कलर आएगा पानी का, ये देखिए इसका कलर देखिए दोस्तों, मतलब जितने भी एलिमेंट्स इन छिलकों में थे वो सभी पानी में अच्छे से डिजॉल्व हो गए हैं। इसमें हमने अपने गार्डन से भी जो निकली पत्ते हैं उन्हें डाल दिया है, बनाना पील है, प्याज के छिलके हैं, जितने भी छिलके हमें वेस्ट किचन से निकलता है, हाँ पका हुआ खाना नहीं डालना है इसमें, उसको छोड़कर बाकी जो छिलके हैं सब्जियों के या फलों के उनका ही प्रयोग करना है। अब दोस्तों इस प्रकार से ये निकलता है तो इसे हम, इसमें से हमें लिक्विड जो है वो निकाल लेनी है। और ये लिक्विड दोस्तों मैं आपको बताऊं सेम ऐसे ही यूज करना है, इसको हमें पानी के साथ डाइल्यूट नहीं करना है। पानी के साथ डाइल्यूट कर, कब करना है, जब आप इसको कम से कम एक हफ्ते से ऊपर भिगा के छोड़ते हैं तब आपको पानी के साथ डाइल्यूट करके इसे यूज करना है, क्योंकि तब ये जो लिक्विड होता है काफ़ी ज़्यादा हार्ड हो जाता है। इसमें जो एलिमेंट्स होते हैं ट्रेस एलिमेंट्स, वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आ जाते हैं, तो उन्हें आपको पानी के साथ डाइल्यूट करके देना है गमलों में अपने। अभी ये जो लिक्विड है ये आपको किसी भी पौधे में देने के लिए रेडी है। किसी भी पौधे में, चाहे वो आपका फल वाला पौधा हो, फूल वाला पौधा हो, किसी भी पौधे में इसको आप दे सकते हैं। और साइज के हिसाब से बता दो, 10 से 12 इंच के गमले में आप ये आधा मग दीजिए, इससे ज़्यादा नहीं देंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा Compost देने से भी पौधे पे उसका नेगेटिव इफेक्ट आता है। तो चलिए हम इसको गमले में दे के देखते हैं, अपने टमाटर के पौधे में हम इसे देंगे। तो दोस्तों ये देखिए, ये हमारा टमाटर का पौधा है और आप देख सकते हैं इसमें कितनी अच्छी मात्रा में टमाटर लगे हुए हैं। तो इसमें हम अभी ये Compost देंगे और अभी जो टमाटर के पौधे को देखिए ज़रूरत है, ये पकने की स्टेज में ये टमाटर आ रहे हैं, तो इसमें जो भी ट्रेस एलिमेंट्स की कमी होगी इस पौधे में, वो ये Compost जो हम दे रहे हैं वो इसे पूरा करेगा और जो नए फल बन रहे हैं, फूल बन रहे हैं, उनमें अच्छे टमाटर आएंगे और ये टमाटर काफ़ी हेल्दी और काफ़ी अच्छे कलर में पक के निकलेंगे। तो दोस्तों पुराना नियम, कभी भी कंपोस्टिंग करने से पहले मिट्टी को हल्की गुड़ाई कर लें और हम लिक्विड Compost दे रहे हैं तो मिट्टी हल्की गीली रहेगी तो रूट्स को जल्दी Compost हमारा मिलेगा। तो हमने इसको हल्की गुड़ाई कर ली और हमारी मिट्टी गीली है इस प्रकार से। और ये देखिए जो हमने Compost लिया है ये पूरा हम इसमें दे देंगे। इसी प्रकार आप किसी भी पौधे में, चाहे वो आपका फल, फल वाला पौधा हो, फूल वाला पौधा हो या सब्जियों के पौधे हों, तो उनमें आप इस Compost को दीजिए और आप देखेंगे इसका रिजल्ट, आपके पौधे में ढेर सारे जो सब्जी होंगी वो लगेंगी या काफ़ी अच्छे फूल और काफ़ी अच्छे कलर में उनकी पत्तियां बनेंगी। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई, जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। कोई सवाल कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।